तो ये आप किस तरह के निवेशत के लिए इसे आप एक सही product मानते हैं, यहाँ पर निवेश किसे कर रा चाहिए और कितना समय होना चाहिए, इसमें भी कितना समय देना होगा, क्योंकि इसमें equity भी है, debt भी है, commodity भी है, आप के रहें real estate का भी हिस्ता है, silver भी है, तो ये जो diversification आप लेकर आएंगे अपने portfolio में, एक तो asset allocation के लिहाद से कितना हिस्ता होना चाहिए, और दूसरा कितने समय के लिए निवेश करें इसमें, जी, तो अगर देखिए, multi asset fund अगर आपको किसी को किसको अपने portfolio में रखना चाहिए, तो उसका सबसे सरल आसान answer ये रहेगा, कि ज आप खुद से अपने portfolio में बहुत बड़ा diversification नहीं create कर पा रहे हैं या नहीं करना चाहते हैं, बेसिकली तो ऐसे निवेशकों के लिए जहाँ पर automatic अगर आपको asset class diversification चाहिए, एक होता है कि मैं खुद से महनत करूँ, determine करूँ कि मुझे equity में 50% रहना है, debt में 20% रहना है, 20% Indulternates में रहना है, और दूसरा आप एक fund manager को एक scheme में पैसा दे दीजे, जहाँ पर वो खुद से निंडने करेगा, कि किस asset class में उसको कितना करना है, और mandate यह है कि वो 3 asset class minimum लेके रहेगा आपके लिए, तो उस तरह कि निवेशकों के लिए अच्छा है, दूसरा जो थोड़ा सा conservative चाहते हैं allocation, थोड़ा सा safe खेलना चाहते हैं, बहुत aggressive नहीं चाहते हैं अपने portfolio को, because इसमें कुछ मातरा में debt रहता है, कुछ मातरा में gold रहता है, जो कि competitively safe समझे जाते हैं, उनको आप include कर लेते हैं, तो conservative investors के लिए और कुछ हद तक retired investors के लिए भी, depending on उनका किस तरह का pattern है investment का और क्या goals है, यह अच्छा allocation हो सकता है.